जो है यहाँ पर जो घोषणा हुई है तीसरे राउंड के जो नतीजे हैं ये भी कांग्रेस के लिए जो है सुखद नहीं है।
हम्म।
अभी भी Hoshyar Singh तीसरे राउंड में बढ़त बनाए हुए हैं।
अच्छा।
तो यहाँ पर जो तीसरे राउंड का जो वोट काउंट आया है, Hoshyar Singh को 2902 वोट मिले हैं और जो kamlesh thakur हैं 2705 वोट उनको तीसरे राउंड में मिले हैं। तो कुल मिलाकर ये लगातार तीसरा राउंड जिसमें Hoshyar Singh भाजपा के वो लगातार बढ़त बनाए हुए हैं।
हम्म।
साढ़े पांच सौ से ज्यादा वोटों से अभी आगे Hoshyar Singh चल रहे हैं। तीन राउंड का ये काउंट है। तो यहाँ पर अभी ये भी बताते चले जो हम पहले चर्चा कर रहे थे जास्मिन, देखिए जो निर्दलीय विधायक होता है, ये तो Hoshyar Singh दो दो बार जीते हैं।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
जो निर्दलीय विधायक होता है उसका स्टार्ट हमेशा अच्छा होता है, क्योंकि आ, कोई ऐसा क्षेत्र, मान लीजिए कि भाई कुछ ऐसे क्षेत्र की जो है ईवीएम खुली है जहां से इनका दबदबा रहता है, तो जो अपना वोट बैंक एक निर्दलीय विधायक के पास होता है, जब वो किसी राजनीतिक दल में भी जाता है, जो उसका पर्सनल वोट बैंक है वो उसके साथ ही रहता है।
हम्म। हम्म।
तो यहां पर एक तो आप ये मानकर चलिए कि एक जो निश्चित वोट बैंक है वो Hoshyar Singh के जो साथ रहता है, जो उनका पर्सनल वोट बैंक है वो साथ चल रहा है।
हम्म। हम्म।
लेकिन यहाँ पर बड़ी बात यह है कि जिस तरह की बात कांग्रेस की तरफ से कही जा रही थी, सत्ता में बने, आ, सत्ता में है, मुख्यमंत्री की धर्मपत्नी चुनाव लड़ रही हैं, तो वो एक तरफा आ, की बात जो है कांग्रेस कह रही थी कि यहाँ तो सिर्फ मार्जिन की लड़ाई है, वो यहाँ पर होता हुआ दिखता दिख नहीं रहा है और मुकाबला जो है कड़ी टक्कर का यहाँ पर है।
हम्म।
हालांकि फासला ज्यादा बड़ा नहीं है, बहुत कम जो है फासला है।
हम्म।
तो आप ये मानकर चलिए कि ये जो है ये अंतिम क्षणों तक खिंच सकता है अगर हम इन तीन आ, उसको जो है आधार आ, मान लें इन तीन राउंड को, लेकिन ऐसा होगा नहीं। आगे क्या बदलता है, किसकी तरफ जो है कांटा जाता है, ये देखने वाली बात होती है, लेकिन आ, होगी।
हम्म।
लेकिन यहाँ पर फिलहाल जो तीन राउंड है वो कांग्रेस के लिए खबर अच्छी नहीं है, भाजपा के लिए बहुत अच्छी खबर लेकर आए हैं।
ठीक है।
Hoshyar Singh लगातार बढ़त यहाँ पर बनाए हुए हैं।
हम्म, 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 हम्म।
जी।
हालांकि बहुत जल्दी है रणबीर इस बात को आधार बना लेना कि ट्रेंड इसी तरह चलेगा और इसी तरह आगे बढ़ेगा आगे, क्योंकि अभी बहुत सारे राउंड्स की काउंटिंग बाकी है। लेकिन रणबीर, क्या हम ये कह सकते हैं कि ये जो तीन विधानसभा के उपचुनाव के नतीजे हैं, सरकार की अस्थिरता स्थिरता को लेकर अब सवाल खत्म हो चुका है? जब वो छह विधानसभा के चुनाव हुए, नतीजे आए, उसके बाद ये पता चल गया कि सरकार तो स्थिर है कहीं ना कहीं, लेकिन बहुत सारे और ऐसे फैक्टर्स हैं जो ये तीन चुनाव डिसाइड करेंगे। क्योंकि अगर 2022 के विधानसभा चुनाव को देखा जाए तो कहा जा रहा था कि एक अलग लीडरशिप पर ये चुनाव लड़ा गया है। इस ये सवाल मैं कंटिन्यू करूंगी, लेकिन राजेंद्र कोई अपडेट? हाँ जी।
हाँ बिल्कुल, hamirpur hamirpur का पहला फर्स्ट राउंड की काउंटिंग का रिजल्ट आ गया है और hamirpur से कांग्रेस आगे चल रही है। फर्स्ट राउंड की काउंटिंग में आशीष शर्मा को पहले राउंड में 2804 वोट मिले हैं और कांग्रेस के प्रत्याशी हैं डॉक्टर पुष्पेंद्र वर्मा, उनको पहले राउंड में 3004 वोट मिले हैं।
हम्म हम्म
तो hamirpur से कांग्रेस के लिए अच्छी खबर चल रही है, कांग्रेस प्रत्याशी आगे चल रहे हैं। कुल 5822 वोटों की काउंटिंग हुई है और इनमें कांग्रेस को एक हल्की बढ़त जरूर हम देखने को मिल रही है। करीब करीब 200 वोटों से कांग्रेस के प्रत्याशी पुष्पेंद्र वर्मा, डॉक्टर पुष्पेंद्र वर्मा वो आगे चल रहे हैं।
हम्म हम्म
पहले राउंड में आशीष शर्मा को 2804 वोट मिले हैं और पुष्पेंद्र वर्मा को 3004 वोट मिले हैं। तो एक अच्छी खबर कांग्रेस के लिए hamirpur से जरूर आ रही है। कांग्रेस के प्रत्याशी फर्स्ट राउंड में hamirpur से
हम्म हम्म ठीक है, ठीक है, हाँ हम्म जी जी
जरूर हैं, लेकिन जो पहले जी जो पहले राउंड की काउंटिंग hamirpur में हुई है उनमें कांग्रेस को बढ़त मिली है, हल्की बढ़त है। 5000 वोटों की कुल काउंटिंग हुई है और 200 के करीब वोटों से कांग्रेस के प्रत्याशी पुष्पेंद्र वर्मा आगे इस वक्त चले हुए हैं। जैस्मिन।
हम्म बिल्कुल रणबीर, तो hamirpur से भी पहला रुझान सामने आया है और कुल 200 मतों से आगे चल रहे हैं डॉक्टर पुष्पेंद्र वर्मा। और ये दो सीटें ऐसी जहां पर दोनों ही सरकारों के वर्चस्व की बात कही जा रही थी। hamirpur में अनुराग ठाकुर, प्रेम कुमार धूमल वर्सेस मुख्यमंत्री सुक्खू हो रहा था, तो वहीं अगर Dehra में बात की जाए तो मुख्यमंत्री के साफ तौर पर उनके वर्चस्व, उनकी साख की बात वहां पर की जा रही थी। hamirpur को कैसे देख रहे, पहला रुझान आ रहा है रणबीर?
जी हाँ, देखिए यहाँ पर साख की ही बात है। जो आपका पहला मूल सवाल था आ, कि इससे फर्क क्या पड़ेगा, फर्क तो देखिए साख पर पड़ेगा और राज्य सरकार की परफॉर्मेंस इससे दिखेगी कि जनता अभी इन अठारह महीनों में इस सरकार को, कांग्रेस सरकार को, सुक्खू सरकार को किस तरह से देखेगी।
हम्म एग्जैक्टली हम्म
आ, इसका जो है आ, सरकार के आ, उसमें अंक गणित में तो कोई ज्यादा फर्क इसमें पड़ेगा नहीं, लेकिन hamirpur से सुखद खबर जरूर है। आ, लेकिन यहाँ पर जैसा आपने भी जिक्र किया कि ये बहुत जल्दी है कि हम जो है आ, किसी तरफ आगे बढ़ जाएं कि इसी तरह से ये सब चलेगा।
हम्म
अभी तो बहुत राउंड की काउंटिंग बाकी है। जो जानकारी यहाँ पर जो निर्वाचन अधिकारी है उनकी तरफ से, Dehra की अगर मैं बात करूं, उनकी तरफ से जो दी गई है तो वो जो है कुल 10 राउंड की यहाँ पर जो है काउंटिंग होगी। तीन राउंड हो गए हैं तो तीन राउंड में भी जो मार्जिन है, जो प्रत्याशी आगे चल रहे हैं भाजपा के, वो साढ़े पांच सौ के आसपास है, पांच सौ सत्तावन इतने ही अभी तक जो है कैलकुलेशन निकल कर आई है।
हम्म
तो ये जो है कांटा बदल सकता है, कांटे का रहेगा या एक तरफा भी हो जाएगा, खैर आगे आगे पता चलेगा।
हम्म।
लेकिन Hamirpur से जो है कांग्रेस के लिए राहत की खबर है। पहले राउंड में बड़ी बात इसमें यह है कि Hamirpur में भी साख किसकी है? मुख्यमंत्री की।
हम्म।
मुख्यमंत्री का गृह जिला है, लेकिन वहां पर साथ में अनुराग ठाकुर पूर्व में केंद्रीय मंत्री रहे हैं, पांच बार के वो जो हैं सांसद, पांच, पांचवी बार जो है सांसद चुने गए हैं और प्रेम कुमार धूमल पूर्व में मुख्यमंत्री रहे हैं, उनकी भी साख का सवाल है।
बिल्कुल। हम्म। सांसद।
तो यहाँ पर जिस तरह से मुख्यमंत्री ने प्रचार किया है तीनों जगह पर, अपने जिला में Hamirpur सीट पर, तो किस तरह से ताबड़तोड़ उन्होंने हमले बोले थे। खैर वो तो चुनाव का एक हिस्सा होता है, अभी नालागढ़ का आना बाकी है, उम्मीद है कि जल्द ही वहां से रुझान आ जाएगा तो उसके बाद ही कहा जा सकता है। लेकिन Dehra से मुख्यमंत्री का जो है व्यक्तिगत तौर पर देखिए, ये तो किसी के भी परिवार में होता है कि आपके परिवार में कोई चुनाव लड़ता है तो आपको जाहिर सी बात है कि ध्यान सबसे ज्यादा देना पड़ता है, स्ट्रेटजी बनानी पड़ती है।
हम्म।
आप।